हेलो फ्रेंड्स कैसी हूँ आप जैमा टैरू में आपका स्वागत है जैमा टैरू आपका अपना टैरू गाइस जैमा टैरू की जन्नर डीडिंग का टोपिक है जानिए वो आपके बिना कैसा महसूस कर रहे है जी हाँ आज हम उस परसन को देखेंगे जो आपसे प्यार की बा प्यार है वो आपके बिना कैसा महसूस कर रहे है यह रीडिंग ही शी सेम जैंडर सभी लोगों के लिए है जो भी लव प्यार महुबत के रिष्टे में है चाहें वो मैरिड हो चाहें अनमैरिट लेक्टिव टाइमलेस रीडिंग है वक्त की कोई पपंदी नी अब जब चा सारी कलाइटे मिलने वाली है और आखिर मैं मिलने वाली एक एडवाइस जो होगी आपके रिष्टे के लिए बहुती बेखर तो गाजई जानिए वो आपके बिना कैसा महसूस कर रहे हैं चाहें आपके सार नोक जोक हैं चाहें किसी वज़ां से या किसी बीजिनेस की सूस करता है काफी दिनों ना मिलो तो भी फील होता है तो चलिए फस्ट कार्ट देखते हैं कि टैन ओफ कप्स पेज ओफ कप्स क्या बात है भई दा हेरोफेंट आज तो बगवान लगता चपड़ फाड़ के देने वाला सबको सबकुछ वाव शिक्स ओफ कप्स फाइफ ओफ पेंटिकल्स सेवन ओफ कप्स लीजिए नाइट ओफ कप्स क्या बात है गाईज आज चपड़ फाड़ के सबकुछ सबको मिलने वाला है बस आप जोलिया ले लेके बैठे रहें पीजिए वाला सब खड़ी नाइट खड़ी ताउश गाइज यह डिवाइन टैरो की रीडिंग है यहां कार्ड मुझ से बोलते हैं बोटम में क्या मिला है आज हमें यहां पे गाइज सभी साइन आए है अर्थ साइन भी है सबसे कम एयर फायर वाटर वाटर तो आज बहुत जाद आया हुआ है तो खुश हो जाएगी क्योंकि वाइटर साइन अच्छे की भी निशान नहीं है तो चलते हैं हम रीडिंग की तरफ जिसका टोपिक है वो आपके बिना कैसा महसूस कर रहे हैं तो गाइज पेले मैं सबसे यह बताऊंगी कि यह कुछ लोगों के परसन और कुछ लोगों के परसन इस वज़ा से अदूर है कि आप लोगों का रिष्टा आगे बढ़ नहीं पा रहा यह नहीं है कि वो इंसान आपको चाहता नहीं है जा आप फैमली प्रोब्लम हो यहां मुझे मिला हुआ है क्वीन ओफ सोर्स का कार्ड जो यह बता रहे है कि बहुत से लोगों के रिष्टे में यह प्रोब्लम है वहां आपका रिष्टा आगे नहीं बढ़ पारा तो परसन जो है परेशान है इस कारण भी दूरिया जो है बनी है क्योंकि इनको लगता है रिष्टा आगे बढ़ना चाहिए यहां दो दाफूल का कार्ड का अगर बात करूँ तो आपके परसन भूले भाले सीधे साधे प्यारे से एक क्यूट परसन है जिनको ज़्यादा वल्फरेप छल कपट हेरा फेरी नहीं आती एक ऐसे इंसान है सिंपल लिविंग वाले और इनको चटक मटक वाले कपड़े पहना पसंद है लेकिन जब से आप लोगों के रिष्टे में फैमली जा फाइनस ने बीच में इंटरफेर करा है आपके रिष्टे में थोड़ी सी दूरियां बनी हुई हैं कुछ लोग तो इस टेम लेस कंटेक्ट या नो कंटेक्ट में चल रहे हैं ये देखिए जो इनसान आपके लिए इतना परेशान है वो है टेन ओफ वॉंट्स टेन ओफ वॉंट्स यनि की बता रहा है कि ये इस टेम काफी स्ट्रेस में है अंजाइटी में है इनको लगता है कि रिष्टा आगे बढ़ाना है ये आपके बगैर गाईज अपने आपको अकेला में हिसूस करते हैं सेवन ओफ कप्स साथ में फाइफ ओफ पैंटिकल्स कि जो इनकी फैमिली जा इनके और आपके रिष्टे में बादाएं डालने वाले लोग ना इस इनसान को अभी भी काफी मैनुकलेट करते हैं अभी भी इनके लिए और आपके लिए इनकी अलग अलग राय हैं हमेशा जो है मैनुकलेट करके आपसे दुरियां मनाई रखने को कहते हैं इस वज़ा से शायद हो सकता है आपकी अपने परसंद के साथ नोक जोक होगी हो इस टेम परसंद के तीन-तीन काड आए हैं और तीनों में वो बहुत दुखी हैं आप अपनी जगह सही हो आपकी नराजगी अपनी जगह सही है ये इनसान जो है ना गाइस आपसे बेहत प्यार करता है देखिए नाइट ओफ कप्स का कार्ड ये आपके लिए हर दम रेड़ी है चाहे आप लीविंग मांगो चाहे आप कमेंट मांगो चाहे आप मेरिज मांगो ये हर दम रेड़ी है आपके परसन की आपके लिए ये कहते ना पागल बावला उस किसम के ये आपको परपोस करने की भी हिम्मत रखते हैं परपोस मेरिज तक की इम्मत रखते हैं ये जो हैरोफेंट का कार्ड ये बताता है कि इनके दिल में कोई छल कपट हेरा फेरी नहीं ये शादी के हिसाब से आपके साथ रिष्टा बनाते हैं जब लापास्ट में बनाया है ये चाहते हैं कि आप इनके साथ हो एक प्यारा सा गर हो जिसमें क्यूट क्यूट दो तिन बेबी हो और एक मैरिड लाइफ हो जो इनको पसंद है लेकिन यहां पे जो इनकी फैमिली जब फाइनस है वो आप लोगों के रिष्टे में बांदाई डाल रही है यह इनसान की थोड़ी सी मुरुकता यह है कि जितना बोला-बाला है जितना प्यार करता है इसकी अपनी फैमिली के आगे पेश नहीं चलती इसलिए यह इनसान इतना स्ट्रेस में है यह सारी खुशियां आपके लिए बटोर रहा है और सारे सपने आपके इसलिए साथ सजा रहा है आपके पास आना चाता है आपके पास आके अपने सारे सपने पूरे करना चाता है और यह कार्ड जोन लोगों का नो कंटेक्ट जल इगनोर कर रहे है परसन वो आपके साथ रिजूनियन करना चाते है गाइस यह जो पांच कार्ड आना आपके रिष्टे को लिए इतने बेहतर है इतने बेहतर है हो रहा है सिला मश्वरा चल रहा है यह इनसान जो है इन चीजों को नहीं मानता लेकिन जो इनकी फैमिली जो है वह इन चीजों को लेके आपके परसन को आपसे अलग करना चाहती जैसे कि कोई कोई एसक्यूज ऐसा हो जिससे आपके परसन के आपकी तरफ ना आये इनकी भात रहे बादा बनी रही यह परसन आपके बगार बहुत दुखी है क्योंकि इनों ने आपके साथ बहुत सारे सपने सजा रखी हैं जो इनको अभी मिलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं आप देख पर्षिटी है फैमिली और फाइनस पूरी मैनुकलेशन चल रही है आपके परसन को लेके हर तरह से ब्रेंट वोश अपने हिसाब से किया जाता है एक इनसान होता है अगर कोई किसी का ब्रेंट वोश करता है अच्छे के लिए तो ये सिरफ अपने हाथ में अपनी तरफ खीच के लिए brain force किया जाता है ये इनसान आपको हमेशा इस तरह से समझता है जैसे आप बहुत बड़े इसके जीवन के जीवन साथी क्या आप उनका lucky draw हो लेकिन इनकी family और finance जा third party कहलो वो रिष्टे में आगे बढ़ने नहीं दे रही ये इनसान जिन्दगी में खुशियां आपके साथ ही देखता है आज इस person की ये हालत है ये आपके बगार बहुत उद्रास है बहुत टेंशन में रहते हैं अपने आपको एक stress level का समझते हैं और इतना बीच में कुछ लोगों के person इतने लो हो गया है कि सिर्फ अकेले बैठना ही इनको पसंद है अपनी चीजे बसने केलने वाला वक्त इनको याद आता है आपके बगार अगर ये city या state से किसी अपनी business job के लिए बाहर गए हुए हैं तो आपको बहुत मिज़ करते हैं ये nine of bottom में जो मिला है nine of wants का card आप देख रहे हो कि सबके होते हुए भी सबके होते हुए भी ये इनसान अपने आपको अकेला मेसूस कर रहा है तो इस इनसान की अगर आप बात करें कि आपके बिना कैसा मेसूस कर रहे हैं तो आपको बहुत miss करते हैं ये बहुत याद करते हैं और बहुत उदास है आपके बगार इनको खाली-खाली लगता है वो इसलिए लगता है कि ये जो इंसान आपसे लव करता है ये true love करता है इसकी क्वैशे जो है marriage तक की है बीवी बच्चों तक की है पार्टनर तक की है और ये हमेशा आपके लिए कप लेके खड़ा हुआ है आपको परपूस करना चाहता है आपके साथ जिंदगी आगे बढ़के गुजारना चाता है लेकिन रिष्टे में जो बदाएं है वो already है लेकिन इनकी उदासी भी अपनी जगा सही है ये आपको बहुत मिस करते हैं बहुत याद करते हैं इनके बसकी निबात ये तो आज ही आपकी बातो और आपकी खुएशों पे खरे उदर जाएं तो इस टेम क्या है इनके फैमली और फाइनस लेकिन इनके दिल बहुत उदास है क्योंकि हमें बोटम में भी मिला है ना नाइन उफ वोंट्स का गार्ड वो बताता है कि अकेला पन इनका जिंदगी का सहारा बनता जा रहा है ये अंदर से इतने अकेले है सब के बीच में भी अपने आपको अकेला समझते है तो गाईज ऐसा तब इनसान समझता है कि जो ज़्यादा लो हो चुका हो जिसकी एनर्जी ज़्यादा लो हो चुकी हो तो हमें क्या करना है हमें आप एक निकालना है एडवाइज कार्ड जो आपके लिए भी अच्छा हो आपके रिष्टे के लिए भी अच्छा हूँ दो कार्ड निकलेंगे जाईज आज एक से बात नहीं बनेगी लीजिए गाइज कहते हैं कुछ बोलने की जरूर नहीं देखिए गाइज आप भी उनकी तर बगैर बहुत उदास हो आपका दिल भी बहुत मिस करते हुआ आप बहुत ज़्यादा लेकिन परसन जो है अभी फैमिली के चुंगल में है यानि कि अपने जगत फाइनस की वज़ा से बाहर गए तो उसमें फसे हुए हैं अभी ये पूरी तरह से पोजिटिव नहीं हो पा रहें तो उसके लिए एडवाइज ये है कि आपको अपने आस स्ट्रेस और डिप्रेशन से कुछ नहीं होगा रिष्टा और आगे तक लेट होता जाएगा और चीजे जल्दी आगे नहीं बढ़ेंगी तो ये थी आज की रिडिंग जिसका टोपिक था कि आपके परसन आपके बगार कैसा महसूस करते हैं तो गाइज ये बहुत प्यार क करते हैं आपको इसलिए ये बहुत मिस करते हैं बहुत याद करते हैं आपको और इनको अकेला पन जो है बहुत खटक रहा है तो गाइज ये थी जन्नर डीडिंग जन्नर डीडिंग कुछ के साथ मैच होती है कुछ के साथ कई बार सारी मैच होती कई बार नहीं लेकिन हमार यहाँ personal reading भी open है जो एक general rate में है वो personal reading सिर्फ आपकी होगी आपके partner की होगी cards सिर्फ आप लोगों के नाम के निकाले जाएंगे जिसमें सवाल आप के होगे जवाब cards के होगे और जो सिर्फ जो है आपके बारे में होगी और secret way में होगी ये रीडिंग सीक्रेट वेड में यहां होती है तो आप चाहें तो डिसकप्शन बोस में जाकर आप रीडिंग बुक करवा सकते हैं उसमें सारा स्लोट दिया हुआ है अगर ये वीडियो पसांद आई हो तो लाइक शेर कमेंट करना साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जो बिल्कू फ्री है बेल आइकन को आपने जुरूर प्रेस करना ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफेशन मिले आपके फोन पर अभी तक के लिए इतना ही मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए God bless you और जया माता दे